नमस्कार मैं रवी स्वागत है आपका हमारे चैनल न्यू कंप्यूटर लिंक में आज मैं आपको बताऊंगा जब आप अपने कंप्यूटर या लैप्टॉप में विंडोज इंस्टॉल करते हैं उस वक्त सबसे पहला प्राब्लम यह आता है कि आप अपने pen drive या cd को boot कैसे क करेंगे boot menu कैसे open होगा बायो सेटप कैसे किया जाता है boot menu सेटिंग के सभी प्रोसेस इस वीडियो में आपको डीटियल में बताऊंगा तो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखे हैं जब कभी भी हम अपने computer या laptop में windows installation करना चाहते हैं तो सबसे पहला प्राब्लम यह होता है कि हम जिस भी drive से boot कराना चाहते हैं उसे boot menu में कैसे set करें बूट मेन्यू set करने से पहले मैं आपको एक लाइन में बता दू कि बूट होता क्या है जैसे कि हमारे computer में कोई भी hardware drive run हो रहा होता है तो उसे boot होना कहते हैं जैसे हमारे computer में hard drive run हो रहा है इसका मतलब हमारे computer में hard drive बूट हो रहा है उसी प्रकार USB drive रन हो रहा है इसका मतलब USB drive बूट हो रहा है हर कंप्यूटर या laptop में बूट मेन्यों open करने के अलग-अलग बूट की होते हैं आप यहां कुछ ब्रैंड के बूट की और BIOS की देख सकते हैं अब हम बूट सेटिंग कैसे किया जाता है वो देखते हैं बूट सेटिंग करने के दो तरीके हैं पहला तरीका यह कि आप अपने कंप्यूटर के बूट की प्रेस करके वहाँ से बूट आप्शन सेट कर सकते हैं और दूसरा ये कि आप अपने कंप्यूटर के बायो सेट अप को आउन करके वहाँ से बूट आप्शन सेट कर सकते हैं हम सबसे पहले पहले option से boot setting करके देखते हैं उसके लिए मैं अपने computer को start करता हूँ मेरे computer में boot option F12 से आता है तो मैं अपने computer में F12 दो-तीन बार प्रेस करूँगा जब तक कि मेरे computer में boot menu open ना हो जाए यहां boot option खुल चुका है यहाँ से हम जिस भी drive से boot कराना चाहते है उस drive को select कर सकते हैं अगर आप अपने computer में Windows installation करना चाहते हैं और आपने computer में bootable drive connect कर रखा है जैसे bootable pen drive से boot कराना है तो bootable pen drive को सेलेक्ट कर लेगे, CD drive से कराना है, तो CD drive सेलेक्ट कर लेगे. Boot option set करने का दूसरा तरीका ये है, कि आप अपने computer के bio setup को on कर ले, जैसे कि मेरे computer में bio setup F2 बटन से open होता है, तो मैं अपने computer को start करूँगा, और F2 बटन दो-तीन वार press करूँगा, जब तक कि मेरा bio setup open न हो जाए, यहाँ हम right arrow से boot वाले option में चले जाएंगे, यहाँ आप जिस भी drive से अपने computer को boot कराना चाहते हैं, वो drive सेलेक्ट कर सकते हैं, अब आप इसे save कर ले, save करने के लिए, आप F10 बटन प्रेस करेंगे, और enter दबाएंगे, तो इसी तरह आप अपने computer में boot option set कर सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो हमारे चैनल को subscribe जरूर करें, thank you.